Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम पाँच सौ है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड में कोरोना के चौदह सौ इक्यासी नए मामले मिले, कुल एक्टिव केस बावन सौ के पार। झारखंड में कोरोना के चौदह सौ इक्यासी नए केस मिले हैं, जबकि एक सौ चार मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। बता दें, मिले मरीज में रांची से छह सौ पंद्रह, पूर्वी सिंहभूम एक सौ अट्ठाईस, हजारीबाग छियासठ, बोकारो पंचानवे, धनबाद एक सौ नौ, रामगढ़ बयासी, कोडरमा छत्तीस, पश्चिमी सिंहभूम सौ, पलामू सात, देवघर एक सौ दो, गुमला तेरह, गिरिडीह तीन, लातेहार अठारह, खूंटी इक्कीस, सरायकेला खरसावां नौ, सिमडेगा सात, गढ़वा पाँच, लोहरदगा नौ, चतरा इक्कीस, गोड्डा आठ, जामताड़ा आठ, दुमका से पंद्रह और पाकुड़ से चार मरीज मिले हैं। झारखंड के जिलों में एक्टिव केस इस प्रकार है। रांची तेईस सौ चौंतीस, पूर्वी सिंहभूम छह सौ तैंतालीस, हजारीबाग दो सौ चौंतीस, बोकारो तीन सौ अड़तीस, धनबाद पाँच सौ छः, रामगढ़ एक सौ पचास, कोडरमा चार सौ उनसठ, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ पंचानवे, पलामू उनतीस, देवघर एक सौ निन्यानवे, गुमला बयालीस, गिरिडीह उनचालीस, खूंटी एक सौ एक, लातेहार उनतीस, सरायकेला खरसावां सोलह, सिमडेगा अठारह, गढ़वा ग्यारह, लोहरदगा पंद्रह, चतरा उनचास, गोड्डा उन्नीस, जामताड़ा सत्ताईस, साहेबगंज चार, दुमका तेईस, पाकुड़ में आठ मरीज एक्टिव हैं। झारखंड में तीन करोड़ डोज का आंकड़ा पार। झारखंड में कोरोना के तेजी से बढ़ते मामलों के बीच राहत वाली खबर यह है कि राज्य ने कोरोना के तीन करोड़ डोज का आंकड़ा पार कर लिया है। बता दें, पहली और दूसरी डोज मिलाकर तीन करोड़ बावन हजार एक सौ तिरासी डोज हो गई है। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने ट्वीट कर एक खुशी जाहिर की है। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने अपने ट्विटर अकाउंट के जरिए जानकारी साझा की है कि राज्य में कोरोना के बढ़ते संक्रमण के बीच एक सुखदायक खबर है कि झारखंड ने तीन करोड़ डोज का आंकड़ा पार कर लिया है। मंत्री बन्ना गुप्ता ने बताया कि राज्य में कोरोना के तीन करोड़ बावन हजार एक सौ तिरासी डोज हो गई है, जिसमें प्रथम डोज एक करोड़ छियासी लाख इक्यासी हजार चार सौ बारह एवं दूसरी डोज एक करोड़ तेरह लाख सत्तर हजार सात सौ इकहत्तर है। रांची के बुड्डू में हाथियों का उत्पात, फसलों को रौंदा। झारखंड के रांची जिले के बुड्डू के सुमानडीह गांव में जंगली हाथी का झुंड पहुंचने से ग्रामीणों में दहशत है। बता दें, इस बीच ग्रामीणों ने वन विभाग के अधिकारियों को इसकी जानकारी दी और फसल क्षति को लेकर मुआवजे की मांग की। इधर जंगली हाथियों का झुंड सिरकाडीह, बागडीह, तिलाई मार्च होते हुए रेलाडीह जंगल पहुंच गया है। बता दें, बीती रात डेढ़ दर्जन से अधिक किसानों के धान, आलू, बैगन, टमाटर एवं हरी सब्जियों को हाथियों के झुंड ने नुकसान पहुंचाया। ग्रामीणों ने बताया कि करीब तीस की संख्या में जंगली हाथी गांव पहुंचे थे।
रांची से चलने वाली कई ट्रेनों में शुरू हुई अनारक्षित टिकट की सुविधाएं। बीस जोड़ी ट्रेनों में अनारक्षित टिकट की सुविधाएं शुरू हो गई है। बता दें, कोरोना संक्रमण में यात्रियों की भीड़ को नियंत्रण करने के लिए रेलवे ने एक्सप्रेस ट्रेनों में अनारक्षित सीटों के लिए टिकट की सुविधा बंद कर दी थी। अब रेलवे ने कई पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन दोबारा शुरू कराया है। इसमें कई ट्रेनों में अनारक्षित टिकट की सुविधा दोबारा शुरू कर दी गई है। बता दें, बीस जोड़ी ट्रेनों में अनारक्षित कोच लगाए गए हैं, जिसमें रांची चोपन रांची, रांची सासाराम रांची, रांची आरा रांची, हटिया पूर्णिया कोट हटिया, हटिया इस्लामपुर हटिया, खड़गपुर रांची खड़गपुर शामिल हैं। आज से शहर होगा सैनिटाइज, संक्रमित के घर भी होंगे सील। राजधानी में रोजाना सैकड़ों संक्रमितों के मिलने से जिला प्रशासन और रांची नगर निगम रेस हो गए हैं। बता दें, उपायुक्त छवि रंजन ने इंसिडेंट कमांडेंट को आदेश दिया है कि जो भी नए कोरोना संक्रमित मिल रहे हैं उनके घरों को सील किया जाए। उधर नगर निगम मंगलवार से पूरे शहर में सैनिटाइजेशन अभियान शुरू करेगा। इस क्रम में संक्रमित व्यक्ति के घर को सैनिटाइज किया जाएगा। बता दें, सदर एस डी ओ दीपक दुबे ने बताया कि संक्रमण की रफ्तार रोकने के लिए संक्रमितों के घरों को सील कर संबंधित इलाकों को कंटेनमेंट जोन घोषित किया जाए। उपायुक्त ने इंसिडेंट कमांडरों को संक्रमितों की कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग तेज करने को कहा है। कैट दो हज़ार इक्कीस रिजल्ट जारी। कैट दो हज़ार इक्कीस का रिजल्ट सोमवार को जारी कर दिया गया है। बता दें, झारखंड में जमशेदपुर के अनमोल सिंह को निन्यानवे पॉइंट नौ दो परसेंटेज और एन I T Jamshedpur के अंतिम वर्ष की छात्रा निमिषा पांडे को निन्यानवे पॉइंट आठ नौ परसेंटेज अंक हासिल हुआ है। वहीं खूंटी के मुरहू निवासी दिव्यांशु को निन्यानवे पॉइंट आठ जीरो परसेंटेज मिला है। एन I T Jamshedpur से पिछले माह पास आउट निखिल राज को निन्यानवे पॉइंट आठ दो परसेंटेज अंक हासिल हुआ है। झारखंड में प्रखंड कृषि पदाधिकारी बनने के लिए शर्त लागू। कृषि विभाग में झारखंड से इंटर और मैट्रिक की पढ़ाई करने वाले ही प्रखंड कृषि पदाधिकारी बन सकेंगे। बता दें, कृषि विभाग ने अधीनस्थ सेवा के पदाधिकारियों के लिए नियमावली में संशोधन किया है। इसमें पूर्व की शर्तों में बदलाव किया गया है। कृषि विभाग ने इससे संबंधित गजट प्रकाशित कर दिया है। गजट प्रकाशन की तिथि से इसे लागू किया गया है। बता दें, इसके अनुसार झारखंड कृषि अधीनस्थ सेवा नियमावली दो हज़ार पंद्रह में संशोधन किया गया। इसके लिए परीक्षा का आयोजन झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा किया जाएगा। इनमें स्नातक स्तर पर तकनीकी पढ़ाई करने वाले ही हिस्सा लेते हैं। मंत्री चंपई सोरेन ने छात्रवृत्ति देने का दिया निर्देश। झारखंड राज्य के मंत्री चंपई सोरेन ने मामले को संज्ञान लिया है। उन्होंने गुमला जिले के तीन लाख बारह हजार तीन छात्रों को छात्रवृत्ति देने के लिए बैंकों में खाता खोलने व मैपिंग करने का निर्देश दिया है। मंत्री ने गुमला उपायुक्त शिशिर कुमार सिन्हा को निर्देश देते हुए कहा कि तीन लाख बारह हजार तीन छात्रों को छात्रवृत्ति नहीं मिलना गंभीर मामला है। उसके समाधान हेतु कल्याण विभाग गुमला के अधिकारियों तथा स्थानीय बैंकों के अधिकारियों की बैठक बुलाए ताकि उनसे समन्वय स्थापित करके इस समस्या का समाधान निकाला जा सके।
झारखंड फॉरेस्ट गार्ड नियुक्ति वाली याचिका खारिज। झारखंड हाई कोर्ट के justice doctor S N Pathak की अदालत में फॉरेस्ट गार्ड नियुक्ति में मॉडल उत्तर गलत होने का दावा करते हुए दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान जे एस एस सी के जवाब को देखते हुए अदालत ने प्रार्थी की याचिका को खारिज कर दी। इस संबंध में रोहित कुमार की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई थी। बता दें, सुनवाई के दौरान प्रार्थी की ओर से कहा गया कि जे एस एस सी की ओर से दो हज़ार चौदह में फॉरेस्ट गार्ड की नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। परीक्षा में कई मॉडल उत्तर गलत थे, इसलिए परीक्षा का परिणाम रद्द करते हुए दोबारा संशोधित परिणाम जारी किया जाए। पाँच जनवरी से शुरू होगा ई कल्याण पोर्टल, नहीं बढ़ाया जाएगा समय। झारखंड के अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़ा वर्ग के छात्र छात्राओं के लिए कल से ई कल्याण पोर्टल खुलेगा। बता दें, छात्रवृत्ति योजना के लाभ के लिए कल्याण विभाग ने दिशा निर्देश जारी कर दिया है। इसमें झारखंड के अंदर या राज्य के बाहर मान्यता प्राप्त बी एड कॉलेजों के शैक्षणिक स्तर दो हज़ार बीस बाईस के लिए वर्ष दो हज़ार इक्कीस में नामांकन लेने वाले छात्र छात्रा आवेदन कर सकेंगे। इन छात्र छात्राओं को दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए योजना का लाभ दिया जाएगा। रांची के पांच विद्यालयों में बनेंगे जाति प्रमाण पत्र। रांची के पांच विद्यालयों का चयन पायलट प्रोजेक्ट के तहत किया गया है। दरअसल इन विद्यालयों में छात्र छात्राओं के जाति प्रमाण पत्र को तैयार करने की सहमति विभाग ने दी है, ताकि बच्चों को सरकारी योजनाओं का लाभ ससमय मिल सके। बता दें, इस संबंध में जिला शिक्षा पदाधिकारी अरविंद विजय बिलुंग ने बताया कि सोमवार को हुई विभागीय बैठक में जाति प्रमाण पत्र को तैयार करने और इसमें पेश आ रही दिक्कतों पर विचार विमर्श किया गया। साथ ही पहले चरण के लिए जिले के पांच विद्यालयों का भी चयन कर लिया गया है। रघुवर दास पर टी शर्ट और चॉकलेट धांधली का आरोप, जांच शुरू। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास के कार्यकाल में वर्ष दो हज़ार सोलह में झारखंड स्थापना दिवस समारोह के मौके पर टी शर्ट और ट्रॉफी की निविदा और वितरण में हुई अनियमितता की जांच आरंभ कर दी गई है। बता दें, विधानसभा की अनागत प्रश्न क्रियान्वयन समिति ने इस प्रकरण की जांच का आदेश दिया था। इस कमेटी के सभापति वरिष्ठ विधायक और राज्य सरकार के पूर्व मंत्री रामचंद्र चंद्रवंशी हैं, जबकि इसके सदस्यों में पूर्व मंत्री नीरा यादव, मनीष जायसवाल, मथुरा प्रसाद महतो और समीर महंती शामिल हैं। बता दें, जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरजू राय ने इस प्रकरण से संबंधित सवाल विधानसभा में उठाया था और उच्च स्तरीय जांच की मांग की थी। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में उत्तर पश्चिम की ओर से आ रही बर्फीली हवा का असर दिखने लगा है। पिछले चौबीस घंटे के दौरान झारखंड में मौसम आमतौर पर शुष्क बना रहा। सबसे अधिकतम तापमान पच्चीस पॉइंट छह डिग्री सेल्सियस चाईबासा का, वहीं सबसे कम तापमान सात पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस हजारीबाग का दर्ज किया गया। वहीं रांची की बात करें तो अधिकतम बीस और न्यूनतम आठ डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। बता दें कि रांची में अड़तालीस घंटे के अंदर न्यूनतम तापमान आठ डिग्री तक की गिरावट दर्ज की गई है।
सरायकेला में नशे के खिलाफ सड़क पर उतरी महिलाएं। झारखंड के सरायकेला खरसावां जिले को नशा मुक्त बनाने की मांग को लेकर बड़ी संख्या में महिलाएं सड़क पर उतरी। बता दें, पहले आदित्यपुर फिर सरायकेला में महिलाओं ने नशा मुक्ति अभियान के तहत जुलूस निकाल कर प्रदर्शन किया। इसके साथ ही पुलिस से नशे के कारोबारों पर लगाम लगाते हुए नशे के अवैध कारोबारियों पर कार्रवाई करने की मांग की गई। बता दें, सरायकेला जिले के दुर्गा मंदिर परिसर से दर्जनों की संख्या में महिलाओं ने सरायकेला थाना तक विभिन्न मार्गों से होते हुए जुलूस निकाला। नशा के कारण हो रही परेशानियों को बैनर पोस्टर के माध्यम से बताया और हक की आवाज़ बुलंद की। सरायकेला थाना पहुंचने के बाद सभी ने थाना प्रभारी मनोहर कुमार को एक ज्ञापन भी सौंपा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.